Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे गेस्ट्राइटिस के बारे में। तो हम सीखेंगे गेस्ट्राइटिस होने के कारण क्या होते हैं, कि कौन से अलग-अलग रीज़न से गेस्ट्राइटिस हो सकता है, उसके सिम्टम्स और कौन सी दवाइयों से हम उसका उपचार कर सकते हैं, कैसे उसका इलाज हो सकता है, तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज यहाँ पे हम गेस्ट्राइटिस के बारे में सीखने वाले हैं, ऐसे ही अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखे, उनके उपचार के बारे में मेडिसिन कोर्स के अंदर के जो हमने स्पेशली बनाया है आपके लिए, अलग-अलग दवाइयों के बारे में सीखने के लिए और बीमारियों के उपचार को सीखने के लिए। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप करें तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि कैसे आपको कोर्स ज्वाइन करना है और कितने समय तक आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी PHARMAROCKS की ऐप की, या फिर 9016312020 पर हमें कांटेक्ट करें। साथ ही हमारे सेकंड चैनल की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सलेंट, उसको भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझते हैं गेस्ट्राइटिस के बारे में। तो गेस्ट्राइटिस एक ऐसी बीमारी है कि जो हमारे पाचन तंत्र से जुड़ी है और इसके अंदर जो हमारा स्टमक होता है वहाँ पे जो है वो सूजन आती है कि स्टमक की जो इनर लाइनिंग्स होती है वहाँ पे जो इन्फेक्शन के कारण जो है वो सूजन आती है और वहाँ का जो एरिया है वो डैमेज होता है और ये, अ, मेडिकल कंडीशन को हम गेस्ट्राइटिस कहते हैं। और कई बार, अ, गेस्ट्राइटिस होने का जो रीज़न होता है वो होता है बैक्टीरिया कि जिसका नाम है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। यहाँ पे आप ये डायग्राम के अंदर देखो तो उसमें दिखाया गया है कि ये जो एच पाइलोरी बैक्टीरिया जो कहे जाते हैं उनके इन्फेक्शन के कारण कई बार जो है वो गेस्ट्राइटिस का प्रॉब्लम होता है। तो बहुत सारे अलग-अलग रीजंस होते हैं कि जिसके कारण गेस्ट्राइटिस होता है, तो वो अब आगे हम जानेंगे। तो उससे पहले आप यहाँ पे एक एनाटॉमी देख लो नॉर्मल, कि जो हमारी बॉडी की, अ, एनाटॉमी है कि जो हमारा स्टमक है और जहाँ पे, अ, अच्छे से जब हेल्दी होता है वो पोर्शन, तो यहाँ पे आप देखो स्टमक अच्छे से प्रॉपर अमाउंट में गैस्ट्रिक एसिड बन रहा है और, अ, हेल्दी कहा जाता है वो डाइजेस्टिव ट्रैक हमारा। पर जब वहाँ पे इन्फेक्शन होता है तो आप ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू देखो तो डैमेज होती है स्टमक की लाइनिंग्स, और ये लाइनिंग्स डैमेज होने के बहुत सारे रीजंस होते हैं। अ, जैसे कि पहला रीज़न है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया, कि जैसे मैंने आपको आगे ही कहा कि बैक्टीरियाज के इन्फेक्शंस के कारण, अ, ये बीमारी जो है वो आपको हो सकती है। तो पहला रीज़न ये है एच पाइलोरी बैक्टीरिया।
सेकंड रीज़न है वो है एक्सेसिव अल्कोहल यूज़, कि समझो कि बहुत सारा अल्कोहल कंजप्शन आप करते हैं तो उसके कारण भी आपका स्टमक जो है वो डैमेज हो सकता है और उसके कारण आपको गैस्ट्राइटिस होगा। तीसरा रीज़न है क्रोनिक वॉमिटिंग, मतलब कि लंबे समय तक आपको वॉमिटिंग का प्रॉब्लम रहता है, जो उल्टी होती है वो काफ़ी दिनों तक चलती है और उसका इलाज नहीं किया जाता तो वो आगे जाके एक रीज़न बनेगा गैस्ट्राइटिस के लिए। चौथा है स्ट्रेस, कि अगर आपकी लाइफ में काफ़ी सारा स्ट्रेस है तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होता है। पांचवा रीज़न हम जाने तो वो है बाइल रिफ्लक्स, कि जो बाइल जूस होता है उसका जो है वो रिफ्लक्स होना, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम, जैसे कि एसिड रिफ्लक्स होता है इसोफेगस के अंदर, ऐसे ही बाइल रिफ्लक्स समझो कि आपके स्टमक एरिया के अंदर हो रहा है तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। और कुछ दवाई है जैसे कि एस्पिरिन और दूसरे एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स, तो उन मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे कि अगर आप बहुत लंबे समय तक ओरली वो मेडिकेशंस खाते हैं तो उनके साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे आपके पेट के अंदर ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। तो उसके सिम्टम्स क्या होते हैं? तो सबसे पहले आपको अपर एब्डोमिनल पेन होता है, मतलब कि पेट के ऊपरी हिस्से में आपको जो है वो काफ़ी दर्द होता है। फिर आपके चेस्ट में मतलब कि छाती में भी दर्द जैसा आप फील करोगे। और तीसरा हम देखें तो बेल्चिंग या फिर हार्ट बर्न, मतलब कि आपको जो है वो सीने में जलन होता है और खट्टी डकारें आती हैं, अपाचन जैसा आप फील करते हैं, इनडाइजेशन की कंडीशन, नोजिया वॉमिटिंग होती है कि जी घबराता है, उल्टी हो सकती है और काफ़ी सारा एक्सेसिव गैस जो है वो पास होता है, मतलब कि गैस ज़्यादा बनती है आपके पेट के अंदर, ये कॉम्प्लिकेशन होता है। फिर ये सभी रीजंस के कारण आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है, कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि लॉस ऑफ एपेटाइट, कि आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है। फिर फटीग, मतलब कि आप थकान जैसा फील करते हैं काफ़ी, लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब कि भूख कम हो जाना, फीलिंग स्टमक फुल, कि आपका पेट जो है वो भरा हुआ है, स्टमक फुल है, ऐसा आप फील करते हैं। पेट में अनकंफर्टेबल कंडीशन आप फील करते हैं। हिकअप्स मतलब कि आपको जो है वो खट्टी डकारें भी आती है और साथों साथ जो हम कहते हैं बार बार आपको हिचकी आ सकती है। ब्लैक या फिर टेरिस स्टूल आपका बन सकता है, मतलब कि स्टूल का कलर जो है वो डार्क हो जाता है और आपके ब्लड जो है आपके वॉमिटिंग में होता है, मतलब कि वॉमिटिंग ऑफ ब्लड की कई बार खून की उल्टी भी आपको होती है। तो ये सब सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं गैस्ट्राइटिस के अंदर। तो उसका डायग्नोसिस कैसे हो कि कैसे आप उसका निदान कर सकते हैं? तो पहला एक प्राइमरी रीज़न बनता है कि अगर आपको इस तरह के सिम्टम्स है तो जो गैस्ट्रोलॉजिस्ट जो होते हैं वो आपको सलाह देते हैं कि आप एंडोस्कोपी कराएं। तो ये एक प्राइमरी डायग्नोस्टिक टूल बनता है कि एंडोस्कोपी जो है वो की जाती है कि जिससे प्रॉपर पता चलता है कि कितने प्रकार का गेस्ट्राइटिस हुआ है, कितना डैमेज हुआ है आपके स्टमक के जो लाइनिंग से, तो वो एंडोस्कोपी से पता चलेगा। दूसरा बायोप्सी भी करा सकते हैं, स्टूल एग्जामिनेशन भी यहाँ पे होता है। उसके अलावा ब्लड टेस्ट भी किया जाता है, यूरिया ब्रेथ टेस्ट है, अपर जीआई ट्रैक का जो बेरियम स्टडी की जाती है और सीटी स्कैन जैसे अलग अलग डायग्नोस्टिक टूल जो है वो यूज़ किए जाते हैं इसको डायग्नोस करने के लिए। फिर अब बात करते हैं कि इसके इलाज की, कि कैसे गेस्ट्राइटिस को ट्रीट किया जा सकता है। तो पहला एक ऑप्शन है एच टू ब्लॉकर ड्रग्स का। एच टू ब्लॉकर समझो कि आपको सूट नहीं होती तो दूसरा ऑप्शन बनता है आपके लिए प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स का। तीसरा ऑप्शन जो है वो एंटासिड सिरप्स का रहता है और फिर हर्बल और नेचुरल रेमेडीज़ भी आप ले सकते हैं। तो ये चार जो है इसमें से कोई भी एक जो है वो चूज़ किया जाता है, एनी वन। यहाँ पे आप अच्छे से और ट्रीटमेंट को जो है वो समझना कि अगर समझे कि एसिड ज़्यादा बन रहा है ये प्रॉब्लम के कारण और उसको कम करना है तो ये मेडिकेशंस की एच टू ब्लॉकर या फिर वो सूट नहीं हो रही तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स वो भी चलो सूट नहीं हो रही तो आप तीसरा ऑप्शन आपके लिए बनता है एंटासिड सिरप्स का। और ये तीनों भी काम नहीं कर रहे तो चौथा आपके लिए बनता है ऑप्शन हर्बल नेचुरल मेडिसिन का। तो ये चार में से कोई भी एक ऑप्शन जो है वो आप चूज़ कर सकते हैं कि कौन से कैटेगरी की मेडिकेशन लेनी है। पांचवा प्रोटेक्टिव ड्रग उसके साथ रहती है कॉम्बिनेशन में कि इन चार में से कोई एक और साथ में प्रोटेक्टिव ड्रग जो है वो दी जाती है जिसका नाम है सुक्रालफेट। और पांचवा ऑप्शन जो है सुक्रालफेट और छठा ऑप्शन आपके लिए एक है एंटी एच पाइलोरी ड्रग। तो ये तब दी जाती है कि जब गेस्ट्राइटिस होने का रीज़न एच पाइलोरी बैक्टीरिया है, कि अगर आपने ट्रीटमेंट के दौरान जो डायग्नोसिस कराई है और उसमें पता चला है कि रीज़न है एच पाइलोरी, तो उस वक्त एच पाइलोरी को ट्रीट करने के लिए कि एंटी एच पाइलोरी ड्रग्स जो है वो दी जाती है कि जो कुछ एंटीबायोटिक्स होती है, तो ये सब तरह से आप उसके ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो एच टू ब्लॉकर्स में देखो कि आपको ऑलरेडी पता है कि रेनिटिडिन आती है, फेमोटिडिन है, सिमेटिडिन और रॉक्साटिडिन। तो इनमें से कोई भी एक जो भी आपको सूट करती है वो पेशेंट खा सकता है। कि समझो कि रेनिटिडिन आप सिलेक्ट करते हैं तो उसका डोज रहता है 150 मिलीग्राम दिन में दो बार, या फिर 300 मिलीग्राम आप जो है वो सोते समय ले सकते हैं। फेमोटिडिन का भी ऑप्शन रहता है 200 mg दिन में दो बार। सिमेटिडिन अगर आप यूज़ करते तो 400 mg दिन में दो बार रहता है। और रॉक्साटिडिन भी उसी तरह से 75 mg दिन में दो बार। तो ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती है, वो भी जानना ज़रूरी है। तो एच टू ब्लॉकर्स के कारण कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, डायरिया हो सकता है, या फिर स्लीपिंग डिफ़िकल्टीज, ड्राई माउथ हो सकता है, स्किन ड्राई हो सकती है, सिर दर्द, कान में घंटी बजे ऐसा आप फील करो, या फिर बहती नाक जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप करते हैं एच टू ब्लॉकर्स।
वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि जो हमारी सेकंड चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अभी हमारी सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जो स्पेशली हमने मनोरंजन के पर्पज़ से बनाया है। सेकंड है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर कि अगर किसी को जो एच टू ब्लॉकर है, समझो कि आपको रेनिटिडिन सूट नहीं हो रही है, सिमेटिडिन, फेमोटिडिन सूट नहीं हो रही है, तो आपके पास एसिडिटी कम करने के लिए ऑप्शन बनता है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स का, कि जिसको पीपीआईज भी कहा जाता है। तो उसमें एक ऑप्शन है ओमिप्राजोल, कि जिसका डोज रहता है ट्वेंटी से लेकर sixty M G per day. Pantoprazole forty M G per day के हिसाब से ली जाती है, rabeprazole twenty M G per day, फिर लैंसोप्राजोल पंद्रह से लेकर तीस एम जी पर डे और डेक्स्ट्राबीप्राजोल दस से लेकर बीस एम जी पर डे के हिसाब से जो है वो ली जाती है। तो ये हो गया प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स का ऑप्शन। तो इसमें से भी कोई एक कि समझो कि आप ओमिप्राजोल सिलेक्ट कर दे तो वो ही कंटिन्यू रखें, और समझो कि पेंटोप्राजोल आपको सूट हो रही है तो वो, मतलब कि कोई भी एक इसमें से कोई भी एक। और तो पीपीआईज को साइड इफ़ेक्ट्स करते हैं जैसे कि डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन, स्टमक में दर्द हो सकता है, और फ्लैटुलेंस मतलब कि गैस बनना पेट में, और खट्टी डकारें आना, कई बार ऐसा होता है, बट ये सभी को नहीं होता, कुछ कुछ लोगों को ये होता है फ्लैटुलेंस का प्रॉब्लम। और हेडेक, सिर दर्द हो सकता है, नोजिया, वॉमिटिंग, डिजीनेस, फीलिंग और बीइंग सिक जैसे कॉम्प्लिकेशन, बोन फ्रैक्चर या फिर किडनी डैमेज। तो ये एक मेजर साइड इफेक्ट है बोन फ्रैक्चर। तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स डेवलप करती है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स। अगर आपको प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स भी सूट नहीं करते तो तीसरा ऑप्शन बनता है एंटासिड का। तो एंटासिड में भी कोई भी एक एंटासिड पेशेंट ले सकते हैं, जैसे कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जैसे जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशियम कहा जाता है। यहाँ पे आप देखो इस तरह से एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है, magnesium trisilicate, aluminium hydroxide gel, magaldrate या फिर कैल्शियम कार्बोनेट कंटेनिंग जो एंटासिड सिरप्स आते हैं वो पेशेंट ले सकता है। फिर आप हर्बल भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि हिमकोसिड होता है हिमालय का, जिसके अलग अलग फ्लेवर्स में वो अवेलेबल होता है। फिर होम्योपैथी में निक्सोसिड सिरप है कि जो आपकी एसिडिटी और कॉम्प्लिकेशंस कम करता है, जो सिम्टम्स है, और डाबर पुदीन हरा भी पेशेंट ट्राई करता है। तो जैसे मैंने अभी बताया कि इन चार में से कोई एक सिलेक्ट किया जाता है और उनमें से भी पर्टिकुलर एक, कि समझो कि ये हर्बल नेचुरल है, तो ऐसा नहीं कि आपको ये तीनों लेनी है, आपको एक चीज़ यूज़ कर सकते। जैसे कि आपको समझो कि हिमकोसिड अच्छा रहता है तो वो ले सकते हैं, आपको निक्सोसिड सूट हो जाती है तो आप निक्सोसिड कंटिन्यू कर सकते हैं, और अगर डाबर पुदीन हरा से आपके सिम्टम्स कंट्रोल में रहते हैं गैस्ट्राइटिस के तो आप वो भी ले सकते हैं। फिर ये कंपलसरी खानी रहती है मेडिकेशन की, जिसका नाम है प्रोटेक्टिव ड्रग सुक्रालफेट। तो उसके सिरप्स मतलब कि सस्पेंशन फॉर्म में भी अवेलेबल है, एज वेल एज वो टैबलेट्स भी आते हैं। तो ये क्या करता है, एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है और स्टमक के लाइनिंग्स के ऊपर की, जिसको हम कहते हैं कि, कि कोटिंग करना। तो प्रोटेक्टिव लेयर बनने के कारण क्या होता है कि जो फर्दर डैमेज नहीं होती आपकी स्टमक की लाइनिंग, और साथों साथ वहाँ पे जो हीलिंग भी होता है उसका इलाज भी होता रहता है। तो इस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो ट्रीट करते हैं। तो उसका जो डोज रहता है एक ग्राम जितना मेडिकेशन पेशेंट दिन में चार बार लेता है। कि अगर आप तीन मेजर में लेते हैं, मतलब कि आप हैवी ब्रेकफास्ट करते हैं और डिनर करते हैं और लंच लेते हैं, तो उसके एक घंटे पहले ये टैबलेट एक खाई जाती है और एक टैबलेट रात को सोने से पहले। तो इस तरह से सुक्रालफेट का डोज रहता है। तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि ये कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया करवा सकती है, नोजिया, वॉमिटिंग, स्टमक आपका अपसेट हो सकता है, ईचिंग हो सकती है, रैशेज हो सकते हैं, डिजीनेस, ड्राउसीनेस, स्लीपिंग प्रॉब्लम्स हो सकती है और सिर दर्द जैसा कॉम्प्लिकेशन या फिर कुछ लोगों को बैक पेन के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं सुक्रालफेट के कारण। तो इस तरह से कि आप समझो कि कोई एंटासिड, कोई भी एक मेडिकेशन और सुक्रालफेट कंपलसरी लेना होता है गैस्ट्राइटिस के अंदर। फिर ये ऑप्शन तभी बनता है कि जब रीज़न एच पाइलोरी है, कि जैसे कि एमॉक्सिसिलिन है, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल जैसे मेडिकेशंस या फिर टेट्रासाइक्लिन आप खा सकते हैं। तो इनमें से भी कोई एक और फर्स्ट चॉइस रहती है खासकर मेट्रोनिडाजोल की, कि जिस फ्लैजिल के नाम से काफ़ी फेमस है। तो ये पहला एक ऑप्शन बनता है आपके लिए कि अगर गैस्ट्राइटिस होने का रीज़न एच पाइलोरी बैक्टीरिया से है। तो ये एक मेडिकेशन को साइड इफेक्ट्स करती है, जैसे कि डिजीनेस, सर दर्द, stomach upset, nausea, vomiting, loss of appetite और, और डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन और मेटालिक टेस्ट। तो इस तरह से प्रॉपर एक ट्रीटमेंट बनती है गैस्ट्राइटिस की। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके डोज के बारे में, कौन सी दवा आप यूज़ करते हैं, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें ये नंबर पे व्हाट्सएप करें या फिर हमें कॉल करें, तो ये कोर्स की जानकारी आपको दे दी जाएगी। हमें हमारी ऐप डाउनलोड करें और साथों साथ हमारी सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। Good luck and all the best.